नींबू पानी बनाना तो हम सबको आता है, पर आज मैं आपको नींबू पानी इस तरीके से बनाना बता रही हूँ दोस्तों, जिससे कि दो से तीन सप्ताह में ही आप अपना पाँच किलो वज़न कम कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही मेरे चैनल Shikha's Kitchen को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो वज़न घटाने के साथ ही साथ ये जो हम लेमन वाटर बना रहे हैं, नींबू पानी जो बना रहे हैं दोस्तों, यह आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा, आपके बॉडी के टॉक्सिक चीज़ों को बाहर निकालेगा, आपके स्किन को हेल्दी रखेगा और स्किन में बहुत ही बढ़िया ग्लो आएगा। तो आपको यहाँ लेना है चार से पाँच नींबू। सबसे पहले आप नींबू को बहुत अच्छी तरह से पानी से धो लें ताकि नींबू के ऊपर छिलकों में जो बैक्टीरिया होते हैं दोस्तों वह निकल जाएं। तो एक बार मैंने हल्का सा गुनगुना पानी डाल दिया है इसे धोने के लिए। बस इसी तरह से दो बार आप इसे कम से कम साफ पानी से धो लें। जो नींबू होता है दोस्तों ये हमें कई बीमारियों से बचाता है। नींबू का रस तो हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, भरपूर मात्रा में विटामिन सी होता है, सिट्रिक एसिड होता है। साथ ही साथ नींबू के रस के अलावा नींबू के छिलके भी बहुत ज़्यादा लाभकारी होते हैं। नींबू के रस से 10 गुना ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होता है नींबू के छिलके में। नींबू के छिलके में कुछ ऐसे ऑयल होते हैं दोस्तों जो कि हमारे वजन को कम करने में बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं। तो आज के बाद से कभी भी नींबू का रस निकालने के बाद आप नींबू के छिलके को बिल्कुल ना फेंकें। यदि आप वजन को कम करना चाहते हैं तो नींबू के छिलकों का भरपूर इस्तेमाल करें। आप 15 दिन तक के इस रेमेडी को कंटिन्यू रखें दोस्तों। आप लोगों को ऐसा रहता है कि अरे हमारा वजन तो कम नहीं हो रहा है। किसी भी रेमेडी को यदि आपने स्टार्ट किया है तो कुछ दिन तक आप इसे कंटिन्यू रखें तो ही आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। 100% आपका वजन कम होगा। नींबू के छिलके वजन को कम करने में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, साथ ही साथ कई बीमारियों से हमें बचाते हैं। नींबू के छिलके में दोस्तों विटामिन सी होता है, विटामिन बी होता है, ढेर सारा फाइबर होता है, कैल्शियम होता है, पोटेशियम होता है, जो कि हमारे डेली डाइट के लिए बहुत ही ज़रूरी है। साथ ही साथ जब हम नींबू के छिलके का पानी पीते हैं तो हमारे चेहरे पर जो दाग धब्बे होते हैं, मुहासे उग जाते हैं, एक्ने की जो प्रॉब्लम होती है वह भी दूर होती है, क्योंकि हमारे शरीर को अंदर से डिटॉक्स करता है, हमारे शरीर के विषैले तत्वों को बाहर निकालने का काम करता है लेमन। और लेमन के छिलकों के बारे में तो मैंने बता ही दिया, कैंसर जैसी खतरनाक बीमारी से भी हमें बचाता है नींबू का छिलका। तो यहाँ पर मैंने चार से पाँच नींबू लिए हैं। सभी नींबू के रस को आपको अलग से निकालते जाना। आप देख रहे हैं मैं अलग गिलास में रस को निकालती जा रही हूँ और छिलके को आपको अलग करते जाना है। आपको यहाँ पर नींबू का रस नहीं लेना है, आपको वजन कम करने के लिए यहाँ पर लेना है नींबू के छिलके।
तो जो का आप इस्तेमाल करेंगे ना दोस्तों, इस लेमन वाटर का आप देखेंगे कि आपको कितना ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। और वज़न कम हमें ज़रूर करना चाहिए दोस्तों, जितना ज़्यादा हमारा वज़न रहता है उतना बीमारियों का भी डर रहता है और हमें अपने आप में खुद में अच्छा नहीं लगता, कॉन्फिडेंस भी हमारा कम हो जाता है दोस्तों। और फिट रहना बहुत ज़रूरी है। फिट रहने से हम अपने आप में अच्छा भी लगता है, कॉन्फिडेंस और सब फैशनेबल कपड़े भी हमारे ऊपर अच्छे लगते हैं। साथ ही साथ हम कई बीमारियों से बच जाते हैं। तो अपने आप को फिट ज़रूर रखें दोस्तों। इस ड्रिंक को आप ज़रूर ट्राई करें। मैंने जैसा बोला दो सप्ताह तो आप इसे लेकर देखें। आपको इस ड्रिंक को थोड़ा गरम-गरम ही लेना, आप ये ना सोचें कि अरे हम नींबू पानी को फ्रीज में रख दें और ठंडा ठंडा पिएं, बिल्कुल नहीं। वेट लॉस ड्रिंक हमेशा गर्म ही पी जाती है दोस्तों, तो ही आपके शरीर में जमी हुई चर्बी तेज़ी से कम होती है। इस लेमन जूस को आपको इस्तेमाल नहीं करना, ये प्योर नींबू का जो रस है इसे आप अलग रख दें। इसे आप चटनी में डालें, सैलेड में डालें, सूप में डालें या कोई सी खट्टी मीठी दाल बनाते हैं आप दाल में नींबू का रस डालें। आपको तो यहाँ लेना है केवल नींबू के छिलके। तो आज के बाद से आपको नींबू का छिलका कभी नहीं फेंकना है दोस्तों। वजन को कम करने में बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। यदि आप इसमें लेमन जूस ऐड करेंगे ना दोस्तों, तो हमारी ड्रिंक बहुत ज़्यादा खट्टी हो जाएगी और जब खट्टी हो जाएगी तो हम इतना ज़्यादा खट्टा नहीं पी पाएंगे, टॉन्सिल का भी डर रहेगा और साथ ही साथ आ, मतलब गला ख़राब होने का डर रहेगा। इसलिए मैंने नींबू के रस को अलग हटा दिया है, केवल नींबू के छिलके का इस्तेमाल करना है। अब जितने छिलके हैं सभी का रस आप देख सकते हैं मैंने अच्छी तरह से निचोड़ लिया है। यहाँ पर मैंने एक बड़ा ग्लास भरकर पानी लिया है और ये जितने छिलके थे सब इसमें डाल दिए हैं। और अब चलते हैं हम गैस की ओर और नींबू के रस को मैं अब फ्रीज में रखूंगी ताकि कल जब मैं कोई रेसिपी बनाऊं, खट्टी मीठी दाल बनाऊं या किसी भी चीज़ में हम नींबू का रस डालते हैं, चटनी, हरे धनिया की चटनी में हम डालते हैं, तो आप नींबू के रस का इस्तेमाल कर लें, आपको फेंकना नहीं है। गैस की फ्लेम अब मैंने स्लो कर दी है। धीमी आंच पर खूब अच्छा उबालना, कम से कम आपको 10 मिनट तक इसे बॉईल करना है ताकि छिलकों के सारे पोषक तत्व इस पानी में आ जाएं। और यही पानी जो है, यही वेट लॉस ड्रिंक जो हम तैयार कर रहे हैं, ये हमारे वजन को तेज़ी से कम करने का काम करेगा। और इस वेट लॉस ड्रिंक से दोस्तों आपके चेहरे पर चमक आएगी, त्वचा में निखार आएगा और कई बीमारियों से भी आप बच सकते हैं। आप चाहें तो इस वेट लॉस ड्रिंक में एक चुटकी सेंधा नमक या काला नमक भी डाल सकते हैं, परंतु यदि आप बीपी के पेशेंट हैं, आपको ब्लड प्रेशर है, तो आप बिल्कुल भी नमक ना डालें। वैसे भी वजन कम करने वाली किसी भी रेमेडी में हमें ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, कम से कम ही नमक हमें खाना चाहिए। तो ये देखिए इसमें डाल दिया है मैंने। बच्चों को भी आप ये ड्रिंक दे सकते हैं दोस्तों। आजकल बच्चों में भी ओबेसिटी की प्रॉब्लम दिख रही है, मोटापा बढ़ रहा है, तो बच्चों को भी अभी से ही उनका वजन कंट्रोल करें। बच्चों को दे रहे हैं तो एक चुटकी नमक डाल सकते हैं आप, काला नमक या सेंधा नमक, ताकि बच्चे इसे शौक से पी लें। तो मैंने दिन भर की ये ड्रिंक बना दी है।
दिन में तीन बार आपको लेना है, जब आप ब्रेकफास्ट करते हैं उसके आधे घंटे के बाद गरम गरम पिएं एक गिलास, लंच के बाद लें आप, डिनर के आधे घंटे के बाद, लंच के आधे घंटे बाद इस ड्रिंक को आपको गरम-गरम ही पीना है। दोस्तों इसके अलावा जिन लोगों को टॉन्सिल की प्रॉब्लम है, जल्दी ही गला खराब हो जाता है या जिन्हें बहुत ज़्यादा लो बीपी है, वे इस ड्रिंक को ना लें, क्योंकि टॉन्सिल वालों का फिर टॉन्सिल का डर रहेगा, वे ना लें। बाकी तो ये हंड्रेड परसेंट सभी के लिए बहुत सूट करने वाली चीज़ है, कोई डर नहीं है, पर टॉन्सिल लो बीपी वाले इसे ना लें। साथ ही वजन कम करना चाहते हैं तो थोड़ा हेल्दी खाना लें, मीठा खाने से परहेज करें दोस्तों, अपने खाने का ध्यान रखें। हंड्रेड परसेंट वर्क करने वाला ये नुस्खा है दोस्तों, और इसे कंटिन्यू रखेंगे तो ही आपको इसका फ़ायदा मिलेगा, तेज़ी से वजन कम होगा। तो नींबू के रस से पाँच गुना ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं नींबू के छिलके। तो ये देखिए, ये हमारे वेट लॉस ड्रिंक तैयार है। दिन में तीन बार आपको इसे गरम-गरम ही पीना है और इसके बाद मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपका वजन कम हुआ या नहीं। वैसे हंड्रेड परसेंट वजन कम होगा। Thank you for watching my video.